हेलो दोस्तों, नमस्कार और आप सभी लोगों को शिवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो इस दिन का बहुत बेसब्री से इंतजार था कि एक दिन मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा शो लेकर आऊँगा, एक ऐसा एपिसोड लेकर आऊँगा जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा। याद रखिएगा आज वो खास दिन है क्योंकि आज शिवरात्रि भी है और आप लोगों के लिए आज से मैं एक नया एग्जाम बूस्टर शो लेकर आया हूं। कहने का मतलब ये है कि नाम आप देख ही पा रहे होंगे कि बूस्टर डोज या बूस्टर शो, जो कि आपके एग्जाम के लिए मीन्स ये है कि ये जो टेन मिनट का शो है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। ये आपके चैनल, ये engineers adda पर, मतलब आपके चैनल पे डेली सुबह के दस बजे दस मिनट के लिए आएगा। दस मिनट से बीस मिनट भी हो सकता है। मतलब यहाँ पर मैं आपको डेली कुछ ना कुछ नए कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा और इन कॉन्सेप्ट के थ्रू आप कोई एग्ज़ाम, कोई भी एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। मतलब अगर आप टेन मिनट यहाँ पर अपीयर होते हैं, पूरा सेशन जरूर देखिएगा, आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिलेंगी। चलो स्टार्ट करते हैं बगैर टाइम बर्बाद किए हो मेरे दोस्त। यहाँ पर ना आज एपिसोड फर्स्ट है, तो मेरे दोस्तों आज ये फर्स्ट एपिसोड है, तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप ना अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। मैं सबके कमेंट पढ़ूंगा कि आपका क्या फीडबैक रहा। और इसके साथ साथ आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आपको जहाँ पर भी डाउट हो रहा हो, मतलब सब्जेक्ट के प्रति आपको कहीं पर भी कोई डाउट है तो आप यहाँ पर कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उसका शॉर्ट वीडियो ज़रूर आप लोगों के लिए बनाऊंगा। आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ इंपॉर्टेंट कोड। आपको पता है कभी rrb je हो या ssc je हो, दो से तीन कोड पूछ ही लेता है, दो से तीन कोड पूछ ही लेता है। और ये वाले क्लास में आप दस मिनट के शो में हर एग्जाम में कम से कम एक से दो नंबर सिक्योर करेंगे। और ये डेली आएगा आपका शो, ये डेली दस बजे आप जुड़िएगा और अपने दोस्तों तक भी इसको पहुंचाइएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्या है, I S four five six. हर बच्चे को पता होगा I S four five six. I S four five six two thousand जो है ना किसके लिए है, code of practice for plain and reinforced concrete, plain और रेनफोर्स्ड कंक्रीट के लिए है। और एट हंड्रेड किसके लिए, सबको पता है किसके लिए है, स्टील स्ट्रक्चर के लिए, कंस्ट्रक्शन इन स्टील स्ट्रक्चर। याद रखिएगा ये तो बहुत पुराने कोड हो चुके हैं, तो इंपॉर्टेंट क्या है सर अभी आ, आपको देखने को मिलेगा, यहाँ से आपको देखने को मिलेगा। एट सेवेंटी फाइव का के लिए होता है, एट सेवेंटी फाइव आपका होता है code of practice for designing या डिजाइन लोड के लिए होता है। एट सेवेंटी फाइव पर्टिकुलर आपका डिजाइन लोड के लिए होता है, लेकिन लोड कितने टाइप के होते हैं ये इसके part A, part B, part three, part four, इस तरीके से आप देखेंगे। और यहाँ पर क्या नहीं ऐड किया जाएगा, अदर देन अर्थक्वेक, अर्थक्वेक को यहाँ पर ऐड नहीं किया जाता, याद रखिएगा। और वैसे ही eight seventy five part one, eight seventy five part one में आप देखेंगे डेड लोड, डेड लोड के बारे में बताया गया है। और एट सेवेंटी फाइव पार्ट टू में आपका क्या देखेंगे, इम्पोज लोड। यहाँ पर आपको मैंने क्या क्या बताया, four five six, eight hundred, eight seventy five, eight seventy five, part one, part two. पहले डेड लोड होगा, डेड लोड होगा, उसके ऊपर क्या होगा, इम्पोज लोड होगा। मतलब जैसे समझाने के लिए बता दूं, पहले आपने छत की ढलाई किया तो डेड लोड हो गया, अब उसके ऊपर बैठने के लिए कुर्सी उर्सी रखेंगे तो क्या हो गया आपका, इम्पोज लोड हो गया। यहां तक सबको क्लियर हो गया होगा।
आगे चलते हैं, अगला क्या है, और 875 पार्ट 3 में क्या होगा, अब आप वहाँ पर हवा भी चलेगी, विंड लोड हो गया। पार्ट 4 में क्या हो जाएगा, स्नो लोड आपका हो गया। पार्ट 5 में क्या होगा, special load and combinations, special load and combination. ये तो 875 के जो 5 तरीके में डिवाइड था पार्ट 5 तक, वो आपको पढ़ा दिया गया। आगे देखते हैं क्या, I S तेरह तिरालीस उन्नीस सौ अस्सी, आप जाइएगा चेक करिएगा कि लास्ट ईयर ही ये वाला आपके एग्जाम में आया था। काहे के लिए होता, प्री स्ट्रेस कंक्रीट के लिए होता, practice for pre stress concrete के लिए है। ओके, और इसके बाद अट्ठारह तिरानवे, कौन सा अट्ठारह तिरानवे काहे के लिए होगा, earthquake, criteria for the earthquake resistance design of structure. क्या है, earthquake resistance design of structure. इसके बाद दस दो सौ बासठ, दस दो सौ बासठ भी ये वाला लास्ट टाइम में क्वेश्चन आया था, दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस वाले पेपर में भी आया था। काहे के लिए है, गाइडलाइन फॉर कंक्रीट मिक्स के लिए। काहे के लिए, गाइडलाइन फॉर कंक्रीट मिक्स के लिए है आपका। ओके, तो यहाँ पर अगर इंपॉर्टेंस की बात कर बताऊं मैं आपको, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है आपका, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है आपका जो याद रखना है। दूसरा ये है, बाकी 875 की सीरीज आपको याद रखनी है, 875 की सीरीज आपको याद रखनी है। देखिए बाकी 456 तो हर बच्चे को पता है, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि जो बीटेक कर रहा होगा 456 पता होगा, एट, एट हंड्रेड, एट हंड्रेड पता होगा, लेकिन 875 बस इतना पता होगा कि 875 काहे के लिए यूज किया जाता है, लोड के लिए यूज किया जाता है, और उसके बाद उसको नहीं पता होगा, लेकिन आपको पता है आपको। और इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद यहाँ पर देख लीजिए स्पेशल, स्पेशल 26, स्पेशल एस पी सिक्स वन, जो एस पी सिक्स वन है, एस पी सिक्स वन है, वहाँ पर आप ये देखेंगे ना क्या है, handbook for, handbook for structural engineers और स्ट्रक्चरल स्टील सेक्शन के लिए, स्ट्रक्चरल स्टील सेक्शन के लिए है। और इसके बाद आप देखेंगे एस पी सिक्सटीन, अभी तक शायद आप इसको नहीं पढ़े होंगे और पहली बार पढ़ रहे होंगे कि एस पी क्या है, स्पेशल 23 क्या है। आपने स्पेशल 16 मूवी देखा होगा शायद। तो यहाँ पर एस पी सिक्स का पार्ट 1 है, जहाँ पर हैंडबुक फॉर स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग के लिए। एस पी सिक्सटीन है design aid for the reinforced criteria I S four five six nineteen seventy eight. Special 23 में क्या है आपका हैंडबुक फॉर कंक्रीट मिक्स। तो मेरा आप लोगों के लिए एक ही सजेशन है कि आप लोग ना भाई हैंड ये कंक्रीट मिक्स के लिए दस दो सौ बासठ जैसे याद कर लिए, इसको भी याद कर लीजिए, ये दोनों याद कर लीजिए कि स्पेशल 23, स्पेशल 24 क्या होगा, 1983 explanatory handbook for I S code इतना। तो इसको आप नहीं, ये स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये आपको पढ़ना होगा, ये वाला पढ़ना होगा। स्पेशल 34 काहे के लिए होगा, handbook, handbook on concrete reinforced and detailing. तो यहाँ पर देखिए मैं लिख कर तो आया हूँ आप लोगों के लिए, लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इनमें से भी कौन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जैसे आपका एस पी ट्वेंटी थ्री आपका इंपॉर्टेंट था, कौन सा एस पी ट्वेंटी थ्री इंपॉर्टेंट है, और इंपॉर्टेंट तो सब कुछ है यहाँ पर, इंपॉर्टेंट तो सब कुछ है। चलिए इसका आंसर आप बताइए, आप जब सब कुछ आप देख ही चुके हैं तो इसका आंसर बता दीजिए आप। और आपको भी कुछ ना कुछ होमवर्क दूंगा डेली, इसमें दो से तीन मैं आप लोगों के लिए होमवर्क के फॉर्म में दूंगा, वो आपको करके बताना होगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि I S eight seventy five, यहाँ पर देखते हैं कि I S eight seventy five ये तो पढ़ लिए, तो आप लोग क्वेश्चन करके बताइए यार, जब आपको पढ़ा दिया हूँ तो आप लोग ही बताएंगे इसका। एट सेवेंटी फाइव ए का दूसरा, तो आप चेक कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन कट गए, यही दोनों ऑप्शन में देख लीजिए आप, कोई भी सही होगा। बी तेरह तिरालीस काहे के लिए है, तेरह तिरालीस आपका प्रीस्टेस के लिए, तेरह तिरालीस काहे के लिए, प्रीस्टेस के लिए, दो चार और अठारह तिरानवे काहे के लिए, अर्थक्वेक रेजिस्टेंस के लिए, तैंतीस सत्तर काहे के लिए, लिक्विड स्टोरेज स्ट्रक्चर। और मैं बता दूं अभी आप जाकर चेक करेंगे ना, ई एस सी में आया हुआ क्वेश्चन है ये वाला, आई ई एस में क्वेश्चन पूछा गया कि लिक्विड स्टोरेज स्ट्रक्चर के लिए कौन सा I S code use किया जाता है। फिर से आपको बता दूं भाई कि यहाँ पर आप जब I S code पढ़ते हैं भाई तो वह बहुत ढेर सारा है, समझ गए, बहुत ही ढेर सारा है, आप सब तो नहीं पढ़ सकते और याद भी जेन्युइन नहीं रहेगा, किसी को भी नहीं रहेगा। अब हम ही को पढ़ाते पढ़ाते बहुत कुछ याद हो गए, लेकिन अभी भी हंड्रेड परसेंट याद भी नहीं है। चलो आगे चलते हैं, ऐसे क्वेश्चन आपको बताना होगा। अगला तीन सौ तिरासी काहे के लिए, तीन सौ तिरासी काहे के लिए, तीन सौ तिरासी काहे के लिए, I S three eighty three, I S three eighty three में क्या बताया गया है, specification for fine coarse aggregate from natural source for concrete, natural source of concrete क्या है स्पेसिफिकेशन, किसके लिए स्पेसिफिकेशन है, फाइन और कोर्स एग्रीगेट के लिए, कहां से, natural source of natural source of concrete के लिए। जाकर चेक कर लीजिएगा, ssc je 2023 में सेम I S code पूछा गया। ओके, सेम I S code पूछा गया। वहां यह पूछा गया था कि I S three eighty three के अनुसार सैंड को कितने कैटेगरी में डिवाइड किया गया। ओके, और वहां पर चार कैटेगरी जैसे आपको शो होती है तो पढ़ लीजिएगा उसको। I S four four five seven, four five six तो भाई पढ़े थे, उसका बड़ा भाई है ये, फोर फाइव सिक्स पढ़े थे, फोर फाइव सेवन है। Code of practice for general construction of plain and reinforced concrete for dam and other massive structure, ये तो अब याद याद हो जाएगा। अब सुनिए ना, फोर फाइव सिक्स काहे के लिए था, फोर फाइव सिक्स चार सौ छप्पन आरसीसी और प्लेन स्टेस के प्लेन कंक्रीट के लिए था। लेकिन इससे थोड़ा एक अगर टर्म्स ऊपर बढ़ेंगे चार सौ सत्तावन में तो dam and other massive structure, dam and other massive structure. I S five one six method of test of strength of concrete बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लाल, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट था। और जिस तरीके से आपको ये सेशन लगे ना, फीडबैक पे ज़रूर मेरे भाई बताइएगा। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, क्योंकि जब तक आप लोगों का सहयोग अगर मुझे पूरा मिलता रहा ना, तो मेरा टारगेट है कम से कम, अभी तो टारगेट छोटा छोटा लेकर चलता हूँ कि ये हंड्रेड एपिसोड तैयार करूँगा, ताकि आपके एग्जाम में हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं तो मेरा भी एक सोच है कि हंड्रेड एपिसोड आपके लिए बनाऊं। और अगर ये हंड्रेड एपिसोड आप पूरा का पूरा देख लेंगे ना, गारंटी के साथ कहता हूं कि पचास से साठ क्वेश्चन डिट्टू यहीं से आपको मिल जाएगा।
ओके, यहाँ पर फिर क्या है आपका I S two six nine, आपको याद आ रहा होगा टू सिक्स नाइन काहे के लिए, थर्टी थ्री ग्रेड सीमेंट के लिए, थर्टी थ्री ग्रेड सीमेंट के लिए। आपको बता भी चुका हूँ कैसे मुझे याद आया थर्टी थ्री ग्रेड, कैसे याद आया कि अगर मैं यहाँ पर थर्टी थ्री लिख दिया, टू लिख दिया, टू यहाँ पर ऐसे उतार दिया, टू इंटू थ्री सिक्स आ गया, थ्री इंटू थ्री नाइन आ गया, याद हो गया। और वैसे ही आप याद कर सकते हैं, जैसे फिफ्टी थ्री का कितना हो जाएगा, बारह वन टू टू सिक्स नाइन हो जाएगा, इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। और इसके बाद क्या होगा, four nine two six two thousand three code of practice for ready mix concrete, जो अभी के लिए इंपॉर्टेंट है, code of practice ready mix concrete, आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी और ये भी सारा कुछ आपको बढ़िया से देखना है। और फिर इसके बाद आगे चलते हैं, ये दस दो सौ बासठ, दस दो सौ बासठ guideline of concrete mix design proportioning के लिए करवा चुका हूँ। One two two six nine fifty three के लिए होगा, तो फिफ्टी थ्री के लिए आप बता सकते हैं कितना हो जाएगा, एट वन वन टू, ये किसके लिए हो जाएगा, ओपीसी फोर्टी थ्री के लिए हो जाएगा। स्पेशल सिक्सटीन उन्नीस सौ अस्सी काहे के लिए होगा, design aid aids for reinforced concrete to I S four five six. Okay, सत्ताईस पचास काहे के लिए होगा, स्टील स्कैफोल्डिंग के लिए, याद रख लीजिएगा। अभी इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन आया था कि जो स्टील का स्कैफोल्डिंग होगा ना, इसमें एक सबसे बड़ा बेनिफिशियल पॉइंट ये होता है कि इसको बार बार आपको रिपेयर की जरूरत नहीं होती, कि जैसे लकड़ी वाले में बार बार पेंट करना या डिके ना हो जाए, यहाँ पर ये सारी समस्याएं नहीं होती। स्पेशल स्पेशल सेवन काहे के लिए होगा, ग्रुप वन, देखिएगा बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर क्या है, national building code of India 2005 group one, ये आपको बताया क्या है, national building code of India, जो हमारे यहाँ बिल्डिंग बनती है ना 2005 के हिसाब को कहाँ रखा गया, उसके सारे पॉइंट्स कहाँ रखे गए, एस पी सेवन में रखे गए। तो एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि मैं आज आपको क्या क्या पढ़ाया हूँ। आज के लिए इतना था, कल फिर मतलब डेली आप लोगों के लिए टेन मिनट्सों में ऐसे ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको मिलते रहेंगे। ओके, यहाँ पर मैंने आपको क्या क्या बताया, एक मिनट में आपको रिवाइज करवा देता हूँ। देखिएगा यहाँ पर I S code बताया हूँ, याद कर लीजिएगा, ये तो दोनों याद होंगे, ये तीनों आठ सौ पचहत्तर के लिए लोड के लिए पता पढ़े होंगे, लेकिन ये तीनों भी पढ़ लीजिएगा आप लोग, पाँच होते हैं। और इसके बाद क्या है, तेरह तिरालीस का के लिए होगा, प्रीस्ट्रेस के लिए होगा। और इसके बाद क्या होगा, गाइडलाइन दस दो सौ बासठ कई बार आपके एग्जाम में आ चुका है। और यहाँ पर आपको क्या बताया था मैं, S P twenty three handbook handbook on concrete mixes के लिए होगा। और फिर इसके बाद आप इसको पढ़ भी सकते हैं पूरा का पूरा, ये क्वेश्चन आपको करवा दिया था। थ्री एट्टी थ्री काहे के लिए होगा, फोर फाइव सेवन काहे के लिए होगा, पहली बार आप पढ़े होंगे। पाँच सौ सोलह काहे के लिए होगा, कंक्रीट की स्ट्रेंथ के टेस्ट के लिए होगा। टू सिक्स नाइन आपको पता होगा, रेडीमिक्स कंक्रीट के लिए फोर नाइन टू सिक्स होगा। और दस दो सौ बासठ, बारह दो सौ उनहत्तर आपको पता होगा, और स्पेशल सेवन। चलिए अब बारी है आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए। होमवर्क में आपको क्या क्या बताना है कि रैपिड हार्डनिंग सीमेंट का IS code बताना है, लो हीट सीमेंट का IS code आपको बताना है और रैपिड सेटिंग सीमेंट का आपको IS code बताना है। ये तीनों का IS code जो है ना, आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि क्या होगा। और भाई देखो, अगर आप लोगों का प्यार बहुत अच्छा मिलता रहा तो मैं आपसे जो प्रॉमिस किया हूँ कि ये वाली जो सीरीज़ है ना, हंड्रेड लेक्चर लेकर आऊँगा, मतलब हंड्रेड एपिसोड आएगा। तो फिर मिलते हैं भाई आपसे कल फिर नए एक एनर्जी के साथ, नया एक कॉन्सेप्ट के साथ। और आप लोग शिवरात्रि मनाइए। Okay, bye bye, love you, take care, जय हिंद।